CM योगी आदित्यनाथ क्या कुछ कह रहे हैं वो जनता को सुनाते हैं।
मामले देखने को मिले हैं और घर में ही उनका उपचार हो रहा है। हर जनपद में हमारे I triple C integrated covid control centre हमारे कार्य कर रहे हैं और I triple C के माध्यम से हर कोविड पॉजिटिव के साथ संवाद बना करके ये उपलब्ध कराई जा रही है और सबका सफलतापूर्वक घर में उपचार हो रहा है। सेकेंड वेव में अगर कोई कोरोना की चपेट में आता था तो सामान्य व्यक्ति को भी नेगेटिव रिपोर्ट आने में 12 से 15 दिन का समय लग रहा था और अगर किसी के लंग्स ज़्यादा इन्फेक्ट होते थे तो उसे स्वस्थ होने में प्रदेश के अंदर या देश के अंदर कहीं भी हम लोगों ने इस बात को देखा था कि वह 20 दिन, 25 दिन, एक महीना, कुछ लोगों को ज़्यादा समय भी लगता था और उसमें मृत्यु दर भी बहुत ज़्यादा थी। लेकिन इसमें थर्ड वेव में एक चीज़ और देखने को मिल रही है कि व्यक्ति 3 दिन अगर रेस्ट ले रहा है तो जो वायरल का एक सामान्य साइकिल होता है, 3 से 5 दिन के अंदर वह व्यक्ति स्वयं नेगेटिव आज हो जा रहा है और उसकी रिपोर्ट नेगेटिव हो जा रही है। तो यह एक व्यापक अंतर प्रदेश के अंदर हम सबको देखने को मिला है। अगर हम लखनऊ की ही बात करें तो लखनऊ में 4800 से ज़्यादा एक्टिव केस हैं, यानी कोरोना के कुल जो मामले हैं प्रदेश या लखनऊ जनपद और महानगर के अंदर उनकी संख्या 4800 से ज़्यादा है। लेकिन हॉस्पिटल में कुल 45 मामले हैं और ये 45 में भी ज़्यादातर मामले वह हैं जो पहले से किसी बीमारी से ग्रसित थे, हॉस्पिटलाइज थे। हॉस्पिटल में या जाते समय आते समय कोई इन्फेक्शन की चपेट में आए हैं, उनके कारण यह इन्फेक्शन उनमें है और हल्का है, कोविड का हल्का लक्षण उनमें देखने को मिला है। क्योंकि हम लोग हर एक पेशेंट की कोविड की जांच करवा रहे हैं। स्वाभाविक रूप से सतर्कता और सावधानी कोरोना की सबसे बड़े बचाव के उपाय हैं और सतर्कता और सावधानी हम ये मान करके न चलें कि थर्ड वेव खतरनाक नहीं तो हम इसे सावधान न हो।
हर एक व्यक्ति को और खासतौर पर जो बुजुर्ग हैं, पहले से बीमार हैं, कमजोर हैं, बच्चे हैं, इनको हर हाल में इन्फेक्शन से बचाना होगा। बीमारी बीमारी होती है, हम उसको हल्केपन से न लें। राज्य सरकार, पूरा प्रशासनिक तंत्र, हमारे हेल्थ वर्कर्स, कोरोना वॉरियर्स हर एक व्यक्ति की जान बचाने के लिए पूरी प्रतिबद्धता के साथ कार्य कर रहे हैं। और हम इस बारे में कह सकते हैं कि जो अभियान चल रहा है, सभी 75 जनपदों में हमारे I triple C यानी इंटीग्रेटेड कोविड कंट्रोल सेंटर काम कर रहे हैं। सभी 75 जनपदों में हम लोग प्रतिदिन 2 लाख से लेकर 2.5 लाख तक टेस्ट कर रहे हैं। 72,000 हमारी निगरानी समितियां घर-घर जाकर के स्क्रीनिंग का कार्य कर रही हैं और हर एक संदिग्ध व्यक्ति को कोविड की वैक्सीन, कोविड की मेडिसिन किट उपलब्ध करवा रहे हैं। उनका रैपिड रिस्पांस टीम से उनकी टेस्ट की कार्रवाई को संपन्न कर रहे हैं। और जिन लोगों ने अब तक वैक्सीन नहीं लिया है उनकी सूची बना करके फिर I triple C के माध्यम से उन्हें वैक्सीन लगाने के लिए भी प्रेरित किया जा रहा है। मेरी सबसे अपील होगी कि सतर्कता और सावधानी के साथ हम घबराएं ना।